Dream11 की Prime Team kaise बनाई जाती है? आप चाहते हो खुद से Prime Team बनाना, अपने टीम को रैंक कराना, हमेशा प्रॉफिट बनाए रखना। आप काफ़ी दिनों से खेल लो, आपकी टीम रैंक नहीं करती है, तो आपको इतना पता ज़रूर चल गया होगा कि टीम में कुछ रिस्की प्लेयर को पिक किया जाता है। जबकि रिस्की प्लेयर पिक होंगे तो आपको कुछ बड़े प्लेयर फ्लॉप भी करना होता है और बड़े प्लेयर का कंडीशन होता है तभी आप फ्लॉप कर सकते हो। ऐसा ना हो कि आप वैसे प्लेयर को ही फ्लॉप कर दे जिसका परफॉर्म आ जाए, तो फिर आपकी टीम फ्लॉप चली जाती है। और यही रीज़न है कि आप काफ़ी दिनों से खेलते हो, आपका हार जीत का सिलसिला चलता है, कभी हारते हो कभी जीतते हो, लेकिन कोई बड़ा अमाउंट को विन नहीं कर पाते हो। लेकिन अगर आप फैंटेसी में हमेशा प्रॉफिट बनाना चाहते हैं तो आपको ग्रैंड लीग के साथ स्मॉल लीग खेलने होते हैं। लेकिन स्मॉल लीग का लॉजिकली टीम बनती है। अगर आप किसी रिस्की प्लेयर को अपने टीम में रख रहे हो तो फिर कुछ बड़े प्लेयर को फ्लॉप करना होगा। और जब आप स्मॉल लीग खेल रहे हो तो 3 से 4 मेंबर का कॉन्टेस्ट रहेगा, तो लगभग सारे लोग आपके जो ओपोनेंट में हैं तो वो सारे बड़े प्लेयर को लेकर आएंगे। तो आप जो रिस्की प्लेयर को लेकर आ रहे हो तो उसी का कंडीशन होता है। आप कंडीशन पे ही रिस्की प्लेयर को पिक कर सकते हैं और बड़े प्लेयर को ड्रॉप कर सकते हैं। तो इसका अच्छे से चयन होना चाहिए। अगर बड़े प्लेयर का परफॉर्म भी आ जाए तो आपके टीम में वो रिस्की प्लेयर ऐसा होना चाहिए जिसका परफॉर्म आ जाए, ताकि पॉइंट बराबर कर दे और बाकी जो प्लेयर है वो आपको जिताने में मदद करे, आपके ओपोनेंट को हराने में मदद करे। तो इस तरह से आप लॉजिक समझ जाते हो तो आप आसानी से Prime Team बना सकते हो और अच्छे खासे अमाउंट को विन कर सकते हो। आगे बहुत सारा मैच आने वाला है, पीएसएल, आईपीएल, तो आप अच्छे खासे अमाउंट प्रॉफिट बना सकते हो। लेकिन प्राइम के नाम पे बहुत सारा फ्रॉड हो रहा है, तो मैं सीधा कहता हूँ किसी को एक पैसे मत देना। प्राइम के नाम पे आपको लूट कर सीधा ब्लॉक करेंगे, तो इसलिए किसी को पैसे दोगे तो वो आपकी गलती है। आप खुद से टीम बनाओ, आप खुद से ग्रैंड लीग को विन कर सकते हो और ग्रैंड लीग को कोई ना कोई जीतता ही है। जिसका परफेक्ट 11 प्लेयर हो जाता है, कैप्टन वाइस कैप्टन हो जाता है, तो वैसे लोग ही ग्रैंड लीग को जीतते हैं। क्योंकि यहाँ पे भीड़ ज़्यादा है, आप जनरली नॉर्मल टीम बनाते हो, इसीलिए आपका टीम भीड़ में फंसा रहता है। तो आपको लगता होगा कि ग्रैंड लीग नहीं जीता जा सकता, लेकिन जीतता है, ये मानकर चलना होगा। और बहुत सारे लोगों के, के मन में डाउट भी रहता है कि आप कभी ग्रैंड लीग को विन किए हो या नहीं किए हो, तो आप Telegram ज्वाइन कर लेना अगर नए हो। बाकी अगर पुराने हो तो फिर आपको कहने की ज़रूरत नहीं है। वीडियो काफ़ी इन्फॉर्मेटिव होगा, बिना स्किप के शुरू से अंत तक जरूर देख लेना और लाइक तो बनता ही है। अभी तक वीडियो देख रहे हो तो आप एक लाइक भी कर दो, और जो लोग अभी तक चैनल सब्सक्राइब नहीं किए हैं चैनल भी सब्सक्राइब करके साथ में बेल आइकन को दबा देना, ताकि मैं कोई भी वीडियो डालूँ तो आपको सीधा नोटिफिकेशन में मिलता रहे।
जो सबसे इंपॉर्टेंट होता है वो है मेरा Telegram ज्वाइन करना, जहां टॉस के बाद कोई भी न्यूज़ अपडेट आते हैं वो तो बताया ही जाता है। साथ में स्मॉल लीग और ग्रैंड लीग की फाइनल टीम आपको Telegram पे ही प्रोवाइड होगी, जिससे कि आप किसी भी ओपोनेंट को आसानी से हरा सकते हो, जिसका लिंक डिस्क्रिप्शन और फर्स्ट कमेंट में पिन अप है।
आप जाओ Telegram ज्वाइन कर लेना और जैसे ही Telegram ज्वाइन करोगे आप ये समझो आपकी भी जीत की जर्नी स्टार्ट हो गई। तो उम्मीद करते हैं कि आप Telegram ज्वाइन कर लिए होंगे। वीडियो स्टार्ट करते हैं।
Prime team बनाने से पहले आपको कॉन्टेस्ट फाइनल करने होते हैं कि आप किस तरह के कॉन्टेस्ट ज्वाइन करने वाले हो, क्योंकि मेगा ग्रैंड लीग में भीड़ ज़्यादा रहते हैं तो कंपटीशन ज़्यादा है, तो इसमें किसी ना किसी एक प्लेयर का ग्यारह का ग्यारह प्लेयर परफेक्ट चले जाते हैं, कैप्टन वाइस कैप्टन चले ही जाते हैं, जिससे कि वैसे लोगों का ही टीम टॉप करता है। जबकि उससे छोटा ग्रैंड लीग खेलते हो तो यहाँ पे एक आध प्लेयर अगर परफेक्ट परफॉर्म नहीं भी करेंगे तो भी वैसे लोगों का टीम रैंक वन पर चला जाता है, क्योंकि यहाँ पर भीड़ कम होती है। तो इसलिए मैं सजेस्ट करता हूँ कि आप मेगा ग्रैंड लीग को छोड़कर आप उससे जो नीचे वाला ग्रैंड लीग होता है उस तरह के ग्रैंड लीग खेला करो, यहाँ पे भी अमाउंट ठीक ठाक मिलते हैं। जबकि आप बहुत जल्द ग्रैंड लीग को विन करना चाहते हो तो फिर आपके पास अमाउंट अगर अच्छे हैं तो फिर आप इस तरह के कॉन्टेस्ट खेलो। यहाँ पे 400-500 का कॉन्टेस्ट रहता है, जबकि भीड़ बहुत ही कम रहते हैं। यहाँ पे साठ साठ परसेंट पचास परसेंट तक विनिंग जोन रहता है, प्राइस ठीक ठाक रहता है, आप यहाँ से अच्छे खासे प्रॉफिट बना सकते हो। तो मिनी ग्रैंड लीग आप ज्वाइन किया करो, जिससे कि आप आसानी से विन कर सकते हो। लेकिन बात आती है कि किस तरह से टीम बनाए, तो वो मैं आगे बताऊंगा। जबकि ग्रैंड लीग जीतने का बहुत आसान तरीका है। आप चाहते हो हंड्रेड परसेंट मैं विनिंग जोन में रहूं, मेरा लॉस भी ना हो, तो फिर लास्ट के टाइम में जो एक दो मिनट बचते हैं लाइनअप खत्म होने से पहले, उस टाइम में आपको एक्टिव रहना है। बहुत सारे कॉन्टेस्ट ऐसे रहते हैं जो आपको देखने से भी पता चलता है कि ये कॉन्टेस्ट फुल नहीं हो पाएंगे। सपोज that कोई ऐसा कॉन्टेस्ट है जो वन लाख मतलब एक लाख का कॉन्टेस्ट है, वहाँ पे साठ साठ परसेंट विनिंग जोन है, और वहाँ पे अगर उस कॉन्टेस्ट में साठ हज़ार लोग ही अगर ज्वाइन करते हैं तो वो कॉन्टेस्ट सीधा हंड्रेड परसेंट विनिंग जोन हो जाता है। लेकिन इसके लिए आपको देखना होगा कॉन्टेस्ट ग्रांटेड है या नहीं है। यहाँ पे आप देख सकते हो कि ये मैच अभी लाइव है, जो कि स्टार्टिंग ही हुआ है, एक सौ पच्चीस का कॉन्टेस्ट है और यहाँ पे पच्चीस हज़ार लोग ही ज्वाइन किए हैं। लेकिन यहाँ पे आप विनिंग देखोगे तो हंड्रेड परसेंट विनिंग जोन है, जो कि आप यहाँ पे कितना भी खराब टीम लगा दो आपकी विनिंग जोन से बाहर नहीं जाएगी। मतलब कि जो आप एंट्री लगाए हो वो तो रिटर्न हो ही जाएगा, और यहाँ पे जब रिटर्न हो जाएगा तो यहाँ पे ऐसे लोग ज़्यादा रहते हैं जो नए रहते हैं और वो कैसा भी टीम उतार देते हैं। तो इस तरह के कॉन्टेस्ट में एक तो ग्रैंड लीग आसानी से विन होती है, जबकि आपको लॉस लगने का भी कोई संभावना नहीं रहता है। तो इसके लिए आपको लास्ट टाइम में एक्टिव रहना है। तो इस पॉइंट के लिए तो लाइक बनता ही है, आप लाइक जरूर कर देना। जबकि बात आती है Prime Team की, तो Prime Team के नाम पे बहुत बड़ा फ्रॉड भी हो रहा है। आप कहीं ना कहीं Telegram पे हो या व्हाट्सएप ग्रुप पे हो, आप जुड़े होगे, प्राइम के नाम पे लोगों को लूटा जाता है। बहुत सारे इस तरह के स्क्रीनशॉट दिखाएंगे और वहाँ पे बोलते हैं कि मैं आपको एक से पाँच रैंक दिला दूंगा, आप मुझे इतना पेमेंट कर दो। आप खुद ही समझो कि अगर किसी को पता है कि मेरा एक से पाँच आ सकता है तो वो सीधा टीम लगाकर एक करोड़ ही विन करेंगे, ना कि आपसे तीन से चार हज़ार का डिमांड करेंगे। तो इस तरह के झांसे में ना आओ, किसी को एक पैसे नहीं दो। आप ग्रैंड लीग तभी जीत सकते हो जब आप खुद से टीम बनाओगे, लेकिन लॉजिक और स्टैट की जरूरत होती है। तो आप चैनल सब्सक्राइब कर ही लिए हो। मेरे चैनल पे आपको पूरा पीएसएल, पूरा आईपीएल और लगभग जितने मैच होते हैं सारा रिकवर करता हूं। तो सारे मैच का जब वीडियो बनाता हूं तो उसको देखो, आपको सारे स्टैट और सारे जो तो मैं जिस मैच की वीडियो बनाता हूं उसमें सारा रिकॉर्ड, सारा स्टैट आपको दिखाई देता हूं, जिससे कि आप किसी मैच का आसानी से टीम बना सकते हो। साथ में Telegram पे आपको team grand league small league की फ्री में मिलती ही है, तो इसलिए किसी को एक पैसे देने की ज़रूरत नहीं है। अगर आप कहीं ज्वाइन भी हो और वैसे लोग प्राइम बेचते हैं तो फिर आप वैसे लोगों को सीधा अनफ्लो कर दो, वहाँ से हट जाओ, क्योंकि आपको कोई भी प्राइम के नाम पर ग्रैंड लीग नहीं जीता सकते। बिना टाइम वेस्ट किए सीधा Prime Team बनाते हैं। तो टीम के लिए आपको सबसे पहले दोनों टीम के प्लेइंग इलेवन बैटिंग ऑर्डर के हिसाब से पता होना चाहिए, साथ में पिच रिपोर्ट भी पता होना चाहिए। खासकर कोई सीरीज स्टार्ट हो रहा है तो उसका पहला मैच को आप आसानी से जैकपॉट बना सकते हो अगर आप प्लेइंग इलेवन के साथ पिच रिपोर्ट देख लेते हो। अक्सर पहले मैच में लगभग लोगों को बैटिंग ऑर्डर नहीं पता रहता है। बहुत सारे ऐसे मैच होते हैं, डोमेस्टिक मैच होते हैं, जिसमें बैटिंग ऑर्डर बहुत सारे लोगों को पता नहीं होता है। वैसे टीम बनाने से पहले आपको सबसे पहले इन्वेस्टमेंट प्लान भी समझना होगा, क्योंकि आप कभी-कभी गलती करते हो। सपोज that आपने किसी मैच में सौ रुपये इन्वेस्ट किए, वो जीत गए, आपके पास तीन तीन सौ रुपये हो गया प्रॉफिट, तो फिर अगले मैच में आप पूरा चार सौ रुपये इन्वेस्ट कर देते हो और उस मैच को लॉस कर जाते हो, तो फिर आपका जो है वॉलेट बैलेंस सीधा जीरो हो जाता है। तो इसलिए इन्वेस्टमेंट प्लान का होना ज़रूरी है, क्योंकि फैंटेसी में आप भी कभी हार सकते हो, कभी जीत सकते हो, लेकिन आप अगर एक नियम और एक तरीके से खेलते हो तो फिर आप अच्छे खासे प्रॉफिट बना सकते हो। आपको हमेशा फैंटेसी में प्रॉफिट बनाना है तो आपको इन्वेस्ट जो है वो बढ़ते क्रम में करना है। सपोज that मेरे पास अगर पाँच हज़ार रुपये हैं तो पाँच हज़ार का जो इन्वेस्ट बनेगा, पहले मैच में मैं पाँच सौ रुपये इन्वेस्ट करता हूँ। सपोज that अगर इस मैच को लॉस कर गया तो अगले मैच में हज़ार रुपया इन्वेस्ट करता हूँ, क्योंकि मेरे पास पाँच हज़ार रुपये हैं तो मैं पहले मैच में 500 लॉस किया, सेकेंड मैच में 1000 इन्वेस्ट करूंगा। अगर इस मैच को भी लॉस कर गया तो फिर तीसरे मैच में सीधा 1500 इन्वेस्ट करता हूं। मतलब कि मेरा जो है इन्वेस्ट वो बढ़ता जाता है, और ये तभी बढ़ता है जब मैं पहला मैच को लॉस करता हूं और पहला मैच को लॉस करता हूं, सेकेंड में हज़ार रुपये करता हूं। इससे बेनिफिट क्या होगा कि सपोज that आपने पहला मैच को लॉस कर गए तो दूसरा मैच आप एक हज़ार इन्वेस्ट किए हो, वो मैच को विन करोगे तो आपका एक हज़ार का प्रॉफिट कम से कम चार मेंबर खेल लो तो मान लेते हैं पैंतीस सौ आ रहा है, तो आपका पाँच सौ ये जो पहला इन्वेस्ट है और दूसरा एक हज़ार, तो पंद्रह सौ इन्वेस्ट आपका अमाउंट बन रहा है और प्रॉफिट पैंतीस सौ का आ रहा है, तो फिर भी आपके पास दो हज़ार का प्रॉफिट आ ही जाएगा। अगर आप हज़ार रुपये वाला भी इन्वेस्ट लॉस कर जाते हो तो फिर अगले मैच में पंद्रह सौ करना और पंद्रह सौ वाला विन करोगे तो आपका पिछला जितना भी इन्वेस्ट है वो आपका रिकवर कर देगा। इसका सबसे बड़ा नियम है कि अगर आप पहले स्टेप सपोज that पाँच सौ रुपये जो किए हो और आप विन कर जाते हो तो आपको अगले मैच में हज़ार रुपये इन्वेस्ट नहीं करने हैं, आपको पाँच सौ रुपये इन्वेस्ट पे ही रहना है। मतलब कि जब तक जीतते रहोगे आपको पहले स्टेप पे ही खेलना है, जब हारोगे तभी आपको अमाउंट बढ़ाना है। तो ये ऐसा इन्वेस्टमेंट प्लान है जिसको आप रेगुलर करते हो तो फिर आप अच्छे खासे फैंटेसी में प्रॉफिट बना सकते हो। अब बात आती है कि टीम बनाए कैसे, तो जनरली आप तीन से चार मेंबर का कॉन्टेस्ट खेलते हो।
स्मॉल लीग की Prime Team बनाने का सबसे आसान तरीका है कि आप कम से कम सात वैसे बड़े प्लेयर को पिक कर ले जिनका सिलेक्शन हाई जा रहा है, क्योंकि स्मॉल लीग में लगभग वैसे प्लेयर आपके सारे ओपोनेंट के टीम में रहेंगे। तो मैं सिलेक्शन के हिसाब से दिखा दे रहा हूँ। वैसे ये मैच का प्रेडिक्शन नहीं है कि मैं प्लेयर का प्रेडिक्शन करूंगा, बाकी चैनल सब्सक्राइब कर लेना, जब प्रॉपर वीडियो प्रेडिक्शन वाला आएगा तो फिर आप देख लेना। वैसे मैं जो प्लेयर को पिक किया हूँ तो ये वो प्लेयर है जिनका हाई सिलेक्शन है और लगभग सारे आपके जो ओपोनेंट रहेंगे उनके टीम में रहेंगे। तो ये आठ प्लेयर है जो कि स्मॉल लीग का सेफ प्लेयर है। इनमें जो तीन प्लेयर ऐड करना है तो बस उनको ही यूनिक करना है, क्योंकि ये सारे सेफ प्लेयर हैं, ये परफॉर्म करे ना करे आपके सारे ओपोनेंट की टीम में रहेंगे, तो इससे कोई दिक्कत नहीं होती है। बस आपको अगले प्लेयर जो ऐड करना होता है उसके लिए सबसे पहले आपको पिच रिपोर्ट देखना होता है। अगर बैटिंग सपोर्ट पिच है तो आप किसी बैट्समैन को ले जा सकते हो, जैसे कि समा विक्रमा कंसिस्टेंट है, गुरबाज भी एक लंबा पारी खेल जाते हैं बैटिंग से, तो इस तरह के प्लेयर को बैटिंग सपोर्ट में आप ले जा सकते हो। लेकिन वही बॉलिंग सपोर्ट में रहेंगे तो बॉलिंग सपोर्ट में आप बॉलर को ले जा सकते हो। और जैसे कि फारूकी हैं, विकेट टेकर बॉलर हैं, वैसे बॉलर को अगर ले रहे हो तो आप ओपोनेंट टीम के किसी भी टॉप ऑर्डर को एक को ड्रॉप कर सकते हो। तो इस तरह से लॉजिक लगती है। जबकि आप जो इनमें तीन प्लेयर ऐड करोगे तो उसमें आपको सबसे पहले पिच रिपोर्ट देखने हैं और पिच रिपोर्ट के साथ ये जो बाकी प्लेयर हैं उसका वेन्यू परफॉर्मेंस कैसा है, जिसका वेन्यू परफॉर्मेंस अच्छा होगा। साथ में आप हेड टू हेड रिकॉर्ड देख लेते हो कि अगेंस्ट में भी अच्छा परफॉर्म करते हैं, साथ में प्लेयर का बैटल ठीक है कि कोई ऐसा बॉलर है वो बॉलर परेशान नहीं करते हैं वैसे बैट्समैन को, तो फिर आप वैसे को आप 90% गारंटी के साथ वैसे प्लेयर को अपनी टीम में रख सकते हो और वो परफॉर्म भी करेंगे। कभी कभी आप देखते होंगे कि कोई ऐसा प्लेयर है जो कि लगातार फ्लॉप जा रहे हैं, दो तीन मैच में चले गए हैं, लेकिन कोई ऐसा ग्राउंड पे अगला मैच होने वाला होता है जिनका सिलेक्शन काफ़ी लो रहता है और वैसा प्लेयर परफॉर्म अक्सर करते हैं। किसी प्लेयर का अगर वेन्यू परफॉर्मेंस ठीक रहता है तो वो प्लेयर अच्छा परफॉर्म जरूर करते हैं, बशर्ते उनका अगेंस्ट परफॉर्म भी अच्छा होना चाहिए। सवाल है कि आपके मन में डाउट होगा कि ये सारा स्टैट देखूँ कहाँ से, तो सबसे सिंपल सा सबसे आसान तरीका है कि आप मेरा चैनल सब्सक्राइब कर लेना और बेल आइकन को दबा देना। हर एक मैच का मैं जब प्रेडिक्शन वाला वीडियो लाता हूं जहां पे आपको पिच रिपोर्ट के साथ head to head venue performance, player के बैटल सारा रिकॉर्ड दिखाता हूं, जिससे आपको खुद ही अंदाजा हो जाता है कि किस प्लेयर को अपने टीम में रखे और कौन से प्लेयर को ड्रॉप करे। जबकि ग्रैंड लीग का कंडीशन होता है, ग्रैंड लीग में आपको कई सारे लॉजिक को यूज करना होता है, जैसा कि हमने बताया। तो सामने वाले बैट्समैन को जो स्टार्टिंग में बैटिंग करेंगे उनमें से प्लेयर को ड्रॉप करना होता है और ग्रैंड लीग में थोड़ा रिस्क लिया जाता है। अगर वो बड़े प्लेयर को ड्रॉप किए हो, वो परफॉर्म कर दिए तो आपकी टीम फ्लॉप चली जाती है। जबकि जबकि वो बड़े प्लेयर को ड्रॉप किए हो और वो फ्लॉप जाते हैं और जो रिस्की प्लेयर को अपने टीम में रखे हो वो प्लेयर परफॉर्म करते हैं तो फिर आपकी टीम बेस्ट रैंक करती है। लेकिन इसके लिए टीम कॉम्बिनेशन की ज़रूरत होती है। तो जब आप सारा रिकॉर्ड देखोगे तभी आपको पता चलेगा कि कौन से प्लेयर का परफॉर्म आ सकता है, जैसा कि आप देख रहे हो कि नावी है, इनका 86 परसेंट सिलेक्शन है, लेकिन अभी तक दो अगेंस्ट में मैच खेले हैं, एक ही मैच में परफॉर्म किए हैं और एक मैच में फ्लॉप गए हैं। तो ऐसे प्लेयर को आप ड्रॉप कर सकते हो। जबकि ग्रैंड लीग की टीम बनाने के लिए सबसे पहले आपको फिक्स प्लेयर की ज़रूरत होता है। फिक्स प्लेयर वैसे चुनना है जिसका सिलेक्शन थोड़ा लो हो, लेकिन कुछ ऐसे प्लेयर रहते हैं जिस पे लोगों का ध्यान नहीं रहता है, लेकिन वो लगातार परफॉर्म करते हैं। जैसे कि ये समा विक्रमा है, इनका रिसेंट का परफॉर्म देखोगे तो लगातार ये परफॉर्म करते जा रहा है, हर एक मैच में ये ग्रैंड लीग का ट्रम्प बन रहा है, लेकिन सिलेक्शन काफ़ी लो रहता है। तो ऐसे प्लेयर को ढूंढ कर निकालना है। और उसी तरह आप देखोगे अब इसका फर्नांडो है, इनका भी वैसा ही है, लास्ट के कुछ मैच से ये परफॉर्म ठीक ठाक कर रहे हैं, तो ऐसे प्लेयर का सिलेक्शन थोड़ा लो है और इनको परफॉर्म इनका परफॉर्म आ जाता है, तो ऐसे प्लेयर को ट्रम्प कार्ड खिलाड़ी बनाया जाता है। जबकि आपको सबसे बेस्ट ऑप्शन रहते हैं बॉलिंग सेक्शन में, कुछ ऐसे बॉलर रहते हैं जो लगातार एक दो विकेट निकालते रहते हैं, लेकिन उनका सिलेक्शन लो रहता है। जैसे कि यहाँ पे आप देख सकते हो कि फारूकी है, ये लगभग मैच में ये विकेट निकाल ही देते हैं, लेकिन इनका सिलेक्शन काफ़ी लो जा रहा है। तो इस तरह से आपको पाँच प्लेयर पिक करने हैं और जब इस तरह से पाँच प्लेयर पिक कर लोगे तो कुछ सेफ प्लेयर जो कि बड़े प्लेयर हैं उसको आप रोटेट करके और जब सारा स्टैट देखोगे तो कुछ फ्लॉप प्लेयर भी आपको मिलेंगे, तो उनको ड्रॉप करके और ये पांच प्लेयर को सारे टीम में ट्राई करके बाकी प्लेयर को रोटेट करके ग्रैंड लीग की टीम कॉम्बिनेशन बनती है। वैसे आप तीन से चार ग्रैंड लीग की टीम कॉम्बिनेशन ही बनाया करें, ज़्यादा टीम कॉम्बिनेशन बनाओगे तो आपके पास ज़्यादा टाइम नहीं रहते हैं जो कि टॉस के टाइम में एडिट कर पाओ, क्योंकि हर एक मैच में जिस पे हम लोग उम्मीद करते हैं प्लेइंग इलेवन में उनमें एक दो प्लेयर चेंज हो जाता है और लास्ट के टाइम में लोग सही से टीम एडिट नहीं कर पाता, तो इससे भी आपकी टीम नहीं चलेगी। टीम तीन से चार ही रहेगा तो आप आसानी से टीम बेस्ट बनाओगे और आपकी टीम रैंक करेगी। बा, बाकी मेरा चैनल सब्सक्राइब कर लेना और साथ में मेरा Telegram भी ज्वाइन कर लेना, जहां आपको ग्रैंड लीग और स्मॉल लीग की फाइनल टीम मिलती है। वीडियो कैसा लगा हो वीडियो को लाइक कमेंट कर देना। Okay, thank you.